Audio Jungle.
जिला अग्रवाल महासमिति की नवीन कार्यकारिणी गठित। मुकेश सिंगल अग्रोहा बाड़ी बने जिला अग्रवाल महासमिति के जिला अध्यक्ष। सभी पदों पर निर्विरोध चुने गए सभी पदाधिकारी। जिला अग्रवाल महासमिति धौलपुर के नवीन कार्यकारिणी के गठन के लिए भोले गार्डन सैपू में कार्यक्रम आयोजित किया गया, जिसमें नवीन कार्यकारिणी के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, वरिष्ठ उपाध्यक्ष, महामंत्री, मंत्री, कोषाध्यक्ष, संगठन मंत्री, प्रचार मंत्री, उपमंत्री, निरीक्षक सभी पदों के लिए चुनाव अधिकारी वीरेंद्र गोयल के नेतृत्व में नवीन कार्यकारिणी गठित कराई गई, जिसमें सुबह 10 बजे से 12 बजे तक नामांकन फॉर्म भरे गए और 12 बजे से 2 बजे तक नाम वापस लिए गए, जिसमें बिना चुनाव कराए ही आपसी सहमति से अध्यक्ष पद के लिए मुकेश सिंगला अग्रोहा बाड़ी चुने गए। वहीं वरिष्ठ उपाध्यक्ष ऋषि कुमार मित्तल धौलपुर, महामंत्री मनोज मोदी बाड़ी, उपाध्यक्ष सुआलाल सरमथुरा, कोषाध्यक्ष सीताराम जिंदल सरमथुरा, मंत्री बनवारीलाल गर्ग बसेड़ी, संगठन मंत्री सुनील मोदी सैपऊ, प्रचार मंत्री राजकुमार मित्तल तसीमो, उपमंत्री ब्रजमोहन गर्ग बाड़ी, निरीक्षक राजेंद्र प्रसाद अग्रवाल धौलपुर को समस्त पदों पर निर्विरोध चुना गया। निर्विरोध चुने गए सभी पदाधिकारियों ने महासमिति का आभार प्रकट किया और कहा कि अपने तन, मन और धन से समाज की सेवा में हमेशा तत्पर रहेंगे। इस मौके पर ज़िले भर की सभी इकाइयों के पदाधिकारी, सदस्य व महासमिति की पूर्व कार्यकारिणी व युवा सदस्य मौजूद रहे।
जिला अग्रवाल महासमिति की स्थापना उन्नीस सौ बयासी में हुई थी। उसी दिन से आज तक जिला अग्रवाल महासमिति के निर्विरोध निर्वाचन हुआ है। आज तक वोटिंग नहीं हुई है। इसी क्रम में आज भी जो मुकेश अग्रवाल चुने गए हैं बहुत बधाई के पात्र हैं। आज भी निर्विरोध निर्वाचन हुआ है, इससे पहले भी निर्विरोध चुनाव हुए थे।
धौलपुर जिला अग्रवाल महासमिति धौलपुर के आज आम सभा चुनाव हुए, जिसमें आम सहमति से श्री मुकेश कुमार अग्रवाल को अध्यक्ष निर्वाचित घोषित किया गया एवं पूरी कार्यकारिणी निर्विरोध घोषित की गई और मैं उम्मीद करता हूँ कि नई कार्यकारिणी समाज हित में रचनात्मक कार्य करेगी। धन्यवाद।
आज अपनी अग्रवाल महासमिति धौलपुर द्वारा मुझे सामूहिक रूप से जो दायित्व दिया गया है, मैं उसको सामूहिक रूप से अच्छे से अच्छे निभाने की कोशिश करूँगा और जो दायित्व दिया है उसमें मैं खरा उतरूँगा।
पुलिस कर्मियों के साथ मारपीट करने के दो आरोपी गिरफ्तार। धौलपुर शहर के कोतवाली थाना इलाके की हाईवे स्थित सागरपाड़ा पुलिस चौकी पर तैनात दो पुलिसकर्मियों का आधा दर्जन से अधिक हथियारबंद लोगों द्वारा पुलिसकर्मियों को बंधक बनाकर मध्य प्रदेश सीमा में ले जाकर मारपीट करने के मामले में पुलिस ने दो और आरोपियों को गिरफ्तार किया है। कोतवाली थाना प्रभारी रमेश तंवर ने बताया कि अक्टूबर माह में चंबल पुल पर रात्रि को गश्त कर रहे दो पुलिसकर्मियों का मध्य प्रदेश के सराय छोड़ा थाना अंतर्गत आने वाले गाँव बिढोर के आधा दर्जन से अधिक लोगों ने बंधक बनाया व बाद में मध्य प्रदेश की सीमा में ले जाकर उनके साथ जबरदस्त मारपीट की।
जिसमें दोनों गंभीर रूप से घायल हो गए थे, जिसके बाद कोतवाली थाना पुलिस ने एक दर्जन से अधिक लोगों के खिलाफ नामजद मामला दर्ज किया था और मामले में कार्रवाई करते हुए सात लोगों को पुलिस पूर्व में गिरफ्तार कर चुकी है। वहीं दो अन्य आरोपी बंटी और भूरा को उनके गाँव में गिरफ्तार किया है, जिनसे पुलिस पूछताछ कर रही है।
ये करीब दो माह पहले हमारे मुलाजमान के साथ मजामत की गई थी। उसके आरोप में पहले सात मुलजिम गिरफ्तार किया किए जा चुके हैं। ये दो मुलजिम भूरा और बंटी को कल गिरफ्तार करके उनका पीसी रिमांड प्राप्त किया गया है, जो 16 तारीख को माननीय न्यायालय में पेश होंगे।
सर ये कहाँ से गिरफ्तार किए हैं सर?
ये इनके गाँव से किए हैं, बिंडवा थाना सराय सोलह।
शिखर क्लासेस धौलपुर द्वारा निःशुल्क महा मेगा टेस्ट का आयोजन आज आरएसी ग्राउंड में कराया गया, जिसमें लगभग ढाई हजार बच्चों ने भाग लिया। शिखर क्लासेस संचालक डॉक्टर विश्वेंद्र सिंह बैसला ने बताया कि परीक्षा का मकसद सिर्फ और सिर्फ धौलपुर जो कि शिक्षा के क्षेत्र में पिछड़ा हुआ जिला माना जाता है, इस जिले में नई तकनीकी व नए आयामों के साथ शिक्षा के प्रति लोगों को जागरूक करना है। इसका संचालन डॉक्टर विश्वेंद्र सिंह बैसला द्वारा किया गया। उन्होंने बताया कि हम चाहते हैं कि धौलपुर के बच्चे बच्चियों को शिक्षा के लिए जयपुर व दिल्ली जाना पड़ता है और यह आर्थिक व शारीरिक रूप से महंगा पड़ता है। इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए अच्छे अनुभवी शिक्षकों की टीम के साथ जयपुर व दिल्ली की तर्ज पर आपके शहर धौलपुर में ही शिखर क्लासेस के नाम से संस्था का संचालन किया जा रहा है। इस दौरान संचालक डॉक्टर विश्वेंद्र सिंह बैसला, महेश रीजनिंग, हरिबाबू, महावीर व अन्य स्टाफ मौजूद रहा।
आज दिनांक 15 दिसंबर 2019 रविवार को शिखर क्लासेस धौलपुर के तत्वाधान में एक महा मेगा टेस्ट का आयोजन आरएससी ग्राउंड में किया गया, जिसमें जिला प्रशासन का भी बहुत बड़ा सहयोग मिला। ये पेपर केवल और केवल धौलपुर जिले में, जो कि शिक्षा के क्षेत्र में बहुत पिछड़ा हुआ जिला माना जाता है, इस जिले में शिक्षा के नए आयाम खड़े करना है। हम चाहते हैं कि दूर दराज से जो बच्चे जयपुर और दिल्ली में शिक्षा के लिए जाते हैं, वो आर्थिक और शारीरिक से बहुत महंगा पड़ता है। उसी तर्ज पर हम धौलपुर में ही ऐसी सुविधाएं उनको उपलब्ध करवाएं। इस पेपर में लगभग ढाई हजार बच्चों ने बढ़ चढ़कर भाग लिया।
बजाज एजेंसी पर सर्विस के पैसे मांगे तो कर्मचारी से की मारपीट। सैपऊ में बजाज एजेंसी पर बाइक की सर्विस कराने आए कुछ लोगों ने पैसे मांगने पर कर्मचारियों से मारपीट कर दी, जिस दौरान एजेंसी का एक कर्मचारी बुरी तरह घायल हुआ है। मामला पुलिस थाने तक पहुँच गया। पीड़ित युवक के द्वारा पुलिस थाने में पहुंचकर आरोपी दो भाइयों सहित अन्य चार लोगों के खिलाफ मारपीट करने को लेकर कार्रवाई के लिए पुलिस को तहरीर दी है। जानकारी के मुताबिक कस्बे के धौलपुर मार्ग स्थित बजाज एजेंसी पर मनीष पुत्र संतोष शर्मा निवासी पुरैनी कार्य करता है। आज दोपहर के समय सहरौली निवासी गोकुल पुत्र गोपाल सोलंकी तथा उसका भाई बलराम अपनी बाइक की सर्विस कराने के लिए एजेंसी पर आए हुए थे। तभी सर्विस के बाद जब एजेंसी के कर्मचारियों ने पैसे मांगे तो विवाद हो गया। वह कर्मचारियों से धमकी देते हुए कहा कि हम किसी को पैसे नहीं देते, तुझे अभी बता देंगे। कहा सुनीकर बाइक लेकर वहां से चले गए।
बताया गया कि तभी कुछ देर बाद वह दोनों भाई अपने अन्य चार साथियों के साथ वापस फिर एजेंसी पर आ धमके और वहां मौजूद कर्मचारी मनीष शर्मा के साथ मारपीट करना शुरू कर दिया, जिससे उसके सिर के अलावा नाक में गहरी चोट आई है। खुल गई है आपके शहर धौलपुर में एक आधुनिक चश्मे की दुकान, नेत्रम ऑप्टिकल्स। यहाँ हर प्रकार के चश्मे कंप्यूटर द्वारा आंखों की जांच कर नजर व धूप के चश्मे बनाए जाते हैं। हमारे यहाँ छह माह तक न उतरने वाले हार्ड व सॉफ्ट लेंस भी मिलते हैं, वो भी जयपुर की सुविधाओं के साथ। हमारे यहाँ सभी प्रकार की कंपनियों के लेंस व फ्रेम उचित रेट पर उपलब्ध हैं। दुकान का पता bus stand, Dadda market, bank of Baroda के पास, धौलपुर। मोबाइल नंबर नौ तीन जीरो नौ चार सात सात चार एक एक। अब सरकारी गाड़ी को भाड़े के लिए खड़ा करना पड़ेगा महंगा। महिला एवं बाल विकास विभाग के उप निदेशक ने कही कार्रवाई करने की बात। धौलपुर शहर में आरएसी छठी बटालियन के सामने ओवरब्रिज के नीचे राजस्थान सरकार लिखी हुई कार को भाड़े के लिए खड़ा करना अब कार मालिक को महंगा पड़ेगा। इस मामले को महिला एवं बाल विकास विभाग के उप निदेशक राजेश कुमार चौहान ने गंभीरता से लिया है तथा कार्रवाई करने की बात कही है। आपको बता दें कि आगे और पीछे राजस्थान सरकार लिखी हुई ये कार शुक्रवार को धौलपुर शहर के आरएसी छठी बटालियन के सामने ओवरब्रिज के नीचे टैक्सी भाड़े के लिए खड़ी थी। कार के अंदर सफेद पर्दे लगे थे व आगे अधिकारी के पदनाम की ढकी हुई प्लेट भी लगी थी। कार की नंबर प्लेट भी ऊपर से लाल थी, यानी कार देखने में पूरी तरह सरकारी लग रही थी, जिसे देखकर पुलिस भी नाकाबंदी के दौरान रोककर जांच नहीं करेगी। इसके अलावा कार को देखकर टोल टैक्स कर्मी भी टोल टैक्स लिए बिना गाड़ी को वीआईपी लाइन में निकाल देंगे, लेकिन यह गाड़ी टैक्सी भाड़े के लिए खड़ी थी। इस कारण लोग कार पर राजस्थान सरकार लिखा होना फर्जी मान रहे थे। लेकिन फर्स्ट ट्रैक की पड़ताल में सामने आया कि यह गाड़ी महिला एवं बाल विकास विभाग में संविदा पर उप निदेशक के लिए लगी हुई है, जिससे मामला और भी गंभीर हो गया। भाड़े के लिए खड़ी इस सरकारी कार को फर्स्ट ट्रैक ने अपने कैमरे में कैद कर लिया, क्योंकि नियम विरुद्ध इस तरह कोई भी सरकारी गाड़ी भाड़ा नहीं कर सकती। संविदा बेस पर सरकारी विभाग में जो वाहन लगता है उसे सरकार की ओर से पर्याप्त पैसा दिया जाता है, लेकिन कार के मालिक और चालक ने चालाकी से इस कार को टैक्सी भाड़े के लिए ओवरब्रिज के नीचे खड़ा कर दिया, जो फर्स्ट ट्रैक के कैमरे में कैद हो गई। इस पर फर्स्ट ट्रैक ने मामले को प्रमुखता से प्रसारित कर प्रशासन का ध्यान इस ओर आकर्षित कराया, जिसके बाद महिला एवं बाल विकास विभाग के उप निदेशक राजेश कुमार चौहान ने मामले को गंभीरता से लिया है और कार मालिक के खिलाफ कार्रवाई करने की बात कही है।
विशनगिरी धाम पर हुआ भंडारे का आयोजन। Sir Mathura stone industries Dhaura Bagbari वाले मुन्ना लाल मंगल, जिला अध्यक्ष स्टोन संघ एसोसिएशन एवं उनके परिवारजनों द्वारा अपने पिताजी की 25वीं पुण्यतिथि पर विशनगिरी धाम पर भंडारा आयोजित किया गया, जिसमें मंदिर पर आए सभी भक्त एवं इष्ट मित्रों सहित सैकड़ों की तादाद में पहुँचे लोगों ने प्रसादी ग्रहण की। भंडारा कार्यक्रम में पूर्व चेयरमैन भगवती प्रसाद मित्तल, अग्रोहा ग्रुप के chairman Mukesh Singhal, doctor Shivdayal Mangal, advocate Jawaharlal Mangal, Ramniwas Bagthar वाले वरिष्ठ पत्रकार वीरेंद्र चंसोरिया, अंशुल गर्ग युवा मंत्री रिंकू गर्ग, योगेश मंगल उर्फ़ मोनू मंगल, पूर्व जिला अध्यक्ष अग्रवाल युवा महासंघ धौलपुर, रवि मोदी, प्रवीण मंगल, सचिन मंगल एवं तमाम गणमान्य लोग एवं मातृशक्ति मौजूद रही।
एक इंजेक्शन द्वारा बवासीर जड़ से खत्म, कांच निकलना, भगंदर, फिशर पर स्थायी उपचार, लेजर एवं क्षार शल्य द्वारा। शिविर प्रत्येक माह की 9 एवं 20 तारीख को Ratan Shanti gate house, station road, Dholpur. Doctor A K S Rathore, Mumbai, M D शल्यतंत्र। Mobile number seven double zero double zero two double five zero three nine one six five seven four one six double seven.
भीम आर्मी की कार्यकर्ता मीटिंग आज जिला कार्यालय Anand Nagar colony Shampoo road Dholpur पर संपन्न हुई। बैठक की अध्यक्षता रिटायर्ड फॉरेस्टर ने की। मुख्य अतिथि राम सिंह इंदौरिया संभाग प्रभारी भरतपुर रहे। विशिष्ट अतिथि मुकेश व्यास जिला प्रभारी धौलपुर, कन्हैयालाल माथुर जिला अध्यक्ष भीम आर्मी धौलपुर रहे। मीटिंग का संचालन राजकुमार जिला महासचिव धौलपुर ने किया। मीटिंग में सभी तहसील व ब्लॉक के पदाधिकारियों ने 19 दिसंबर को जयपुर में होने वाली जन आक्रोश रैली की तैयारियों पर चर्चा की तथा अधिक से अधिक संख्या में जयपुर पहुँचने का आह्वान किया। इस मौके पर गजेंद्र सिंह को धौलपुर तहसील का अध्यक्ष नियुक्त किया तथा रोहित माथुर को भी जाटौली ब्लॉक का अध्यक्ष नियुक्त किया। सभी ने माला पहनाकर स्वागत किया। इस मौके पर राहुल सोलंकी, सुखबीर, सचिन मौर्य, केशव लहरी, पुष्पेंद्र, अंशु कोहली, जाहिद खान आदि लोग उपस्थित रहे। लूपिन के जिला प्रभारी ने दिया मानवता का परिचय। बारिश में सड़क पर बेसुध पड़े घायल को पहुँचाया अस्पताल। आज जब सड़क हादसों के हो जाने पर आम लोग सेल्फी और फ़ोटो लेने लग जाते हैं, सड़क दुर्घटना के दौरान मदद करने से डरते हैं। जागरूकता के अभाव और अनचाही परेशानी से बचने के लिए लोग सड़क दुर्घटना में हुए घायलों को अस्पताल पहुँचाने में हिचकिचाहट दिखाते हैं। कुछ लोग फ़ोटो खींचने या एंबुलेंस को फ़ोन करने में लग जाते हैं, पर स्वयं अपने आप को इस तरह के मामलों से बचाने का प्रयास करते हैं। पर कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो बिना समय खराब किए ऐसे घायलों की मदद करते हैं और अस्पताल पहुंचाकर उनकी ज़िंदगी को बचाने का प्रयास करते हैं। ऐसी एक दुर्घटना भरतपुर से सेवर के बीच राष्ट्रीय राजमार्ग ग्यारह पर मला के पास हुई।
जिसमें स्कूटी और टेंपो में टक्कर होने के बाद बारिश में घायल सड़क पर पड़ा तड़प रहा था और उसका साथी संजू आने जाने वाले वाहनों और लोगों से मदद मांग रहा था, पर कोई सुन नहीं रहा था। उसी बीच लूपिन के धौलपुर जिला प्रभारी सुबोध गुप्ता भरतपुर से अपने घर नदबई जा रहे थे। उन्होंने भीड़ देखकर गाड़ी को रुकवाया और अपने ड्राइवर धर्मेंद्र और वहाँ उपस्थित लोगों की मदद से सड़क पर गंभीर रूप से घायल हुए युवा को न केवल अस्पताल पहुँचाया, बल्कि समय पर प्राथमिक उपचार करवाकर ज़िंदगी बचाने का काम किया। श्रीमद् भागवत, श्री राम कथा, देवी भगवान कीर्तन, जागरण व अन्य धार्मिक आयोजन के लिए संपर्क करें। कथावाचक श्री राममोहन कौशिक व अमरीश कौशिक तांसौड़ वाले। मोबाइल नंबर आठ नौ सात नौ एक दो नौ ज़ीरो नौ नौ चार एक एक नौ ज़ीरो एक आठ पाँच नौ। पीयूष मित्तल बने प्रदेश मंत्री। अखिल भारतीय अग्रवाल युवा सम्मेलन पूर्वी राजस्थान के प्रदेश युवा अध्यक्ष सन्मति अराहकारा ने राष्ट्रीय अध्यक्ष मनोज जिंदल व पूर्व उप महामंत्री हेमराज जिंदल की अनुशंसा पर धौलपुर ज़िले के निवासी पीयूष मित्तल पुत्र विजय कुमार मित्तल को राजस्थान का प्रदेश युवा मंत्री नियुक्त किया है। नवनियुक्त प्रदेश युवा मंत्री पीयूष मित्तल ने कहा कि उन्हें इतनी बड़ी ज़िम्मेदारी देने के लिए वह प्रदेश युवा अध्यक्ष सन्मति अराहकारा का धन्यवाद एवं आभार प्रकट करते हैं। पीयूष की नियुक्ति पर राष्ट्रीय मंत्री प्रेमचंद मंगल, प्रदेश वरिष्ठ उपाध्यक्ष गिरीश गर्ग, राजकुमार सिंघल, अतुल अग्रवाल, हनी अग्रवाल आदि लोगों ने हर्ष व्यक्त किया।
धौलपुर जिले की दिनभर की खबरें शाम को ही अपने मोबाइल पर देखने तथा जिले की बड़ी घटनाओं का तुरंत अपडेट प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।